Hello friends, welcome to Jharkhand Pariksha. मैं Uma Shankar. JSSC CGL 2022 के लिए झारखंड सामान्य अध्ययन में हम लोगों ने हिस्ट्री काफ़ी अच्छे से पढ़ा है और इतना डिटेल में पढ़ाने का मकसद यही था कि आप लोगों ने जो पढ़ा है तो यही सब एक बेस की तरह काम करेगा जो आप अभी पढ़ रहे हैं या फिर आगे झारखंड के हिस्ट्री में पढ़ने वाले हैं। ओके, जैसे कि अभी अभी हम लोग क्या पढ़ रहे हैं इसमें, jharkhand history में अभी हम लोग पढ़ रहे हैं jharkhand me aandolan, झारखंड में जो विद्रोह हुए हैं तो उसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। ओके, तो अगर आपने हिस्ट्री का क्लास कर रखा है तो कहीं भी आप लोगों को दिक्कत नहीं होगी, इनफैक्ट काफ़ी अच्छा लगेगा समझने में। ओके, क्योंकि मैं हर कड़ी को पहले से जो फैक्ट्स मैंने बता रखा है उससे जोड़कर बता रहा हूँ। ओके, तो आज मैं आपको दो विद्रोह के बारे में बताऊंगा। पहला विद्रोह है चेरो विद्रोह और दूसरा जो है ये है भोगता विद्रोह। ठीक है, ये दो विद्रोह के बारे में मैं बताऊंगा आपको। देखिए, जब मैंने स्टार्ट किया था इसे तो बहुत लोगों ने कहा कि एक दिन में आप दो से तीन विद्रोह को बताइए। देखिए, जहां जितना ज़रूरत है मैं आपको बता रहा हूँ। ओके, और बात रही सिलेबस कंप्लीट करने की, तो पिछले कुछ दिनों में, मतलब चार से पाँच दिन जो है गैप आप लोगों को देखने को मिला, छोटी बहन की शादी थी और मैं कोशिश कर रहा हूँ फिर से उसी रिदम में आने की। इनफैक्ट उससे कहीं ज़्यादा सब्जेक्ट्स को हम लोग कंप्लीट करेंगे। ओके, तो खैर ये बात हम लोग साइड रखते हैं, पढ़ाई पर आते हैं। चेरो और भोगता विद्रोह, तो ये जो है अगर आपने चेरो वंश पढ़ रखा है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं पढ़ रखा है तो भी ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको ये समझ में नहीं आएगा, क्योंकि मैं कुछ आपको स्टार्टिंग में बता दूंगा ताकि आप जो है कोरिलेट कर पाएँ। ओके, चेरो और भोगता इन दोनों को साथ में पढ़ाने का मकसद यही है क्योंकि ये दोनों पैरेलल स्टार्ट होते हैं। अगर आप अलग-अलग पढ़ रहे हैं तो ये गलत कर रहे हैं, आपको ये साथ में पढ़ना चाहिए। अब क्यों साथ में पढ़ना चाहिए आपको ये समझ में आ जाएगा। इस वीडियो के अंत तक ये दोनों विद्रोह से आप जो है, इन दोनों विद्रोहों के बारे में आप जो है काफ़ी अच्छी जानकारी प्राप्त कर चुके होंगे। ओके, और इस पर बेस्ड जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो स्टार्ट किया जाए, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चेरो विद्रोह को पढ़ने के लिए, चेरो विद्रोह को पढ़ने के लिए थोड़ा सा हमें चेरो वंश को समझना होगा, थोड़ा सा हमें चेरो वंश को समझना होगा। ओके, देखिए बात है पलामू की, बात है पलामू की। ये कैसा मैप बन गया यार, चलिए कोई बात नहीं। ये जो है पलामू एरिया है, पलामू का एरिया है। तो इस एरिया में सबसे पहले कौन आए थे? सबसे पहले आए थे रक्सेल। ठीक है, तो रक्सेल के जो लास्ट राजा थे, कौन थे लास्ट राजा?
लास्ट राजा थे मान सिंह। ये मुगल वाले मान सिंह नहीं है। तो ये लास्ट राजा थे मान सिंह, जो कि रक्सेल के राजा थे। तो इस मान सिंह की हत्या करते हैं कौन? चेरो वंश के, चेरो वंश के। अभी चेरो डायनेस्टी स्टैब्लिश नहीं हुआ है, ओके, अभी जस्ट ये एक चेरो जनजाति है। तो चेरो वंश के जो भागवत राय थे, भागवत राय, इन्होंने मानसिंह की हत्या करके इस क्षेत्र में, पलामू क्षेत्र में चेरो वंश की स्थापना की। ओके, ये मैंने आपको पढ़ा है डिटेल में। अब देखिए, देखिए ऐसा नहीं कि आपने पढ़ रखा है तो मैं स्किप कर दूंगा। कुछ चीजें होती हैं जो कि रिकॉल कर देना चाहिए, तो मैं वही कर रहा हूँ, रिकॉल कर रहा हूँ, वरना मैं चेरो विद्रोह स्टार्ट करूंगा डायरेक्ट जो फैक्ट है तो आप सोचेंगे अच्छा अच्छा कभी मैंने पढ़ा था, तो कभी मैंने पढ़ा था, क्या आपने पढ़ा था वही मैं बता रहा हूँ। तो भागवत राय है, ठीक है, तो ये क्या करता है, ये मानसिंह की हत्या करके चेरो वंश की स्थापना करता है। अब देखिए भागवत राय हो गया, यहां मैं डिटेल में नहीं बता रहा हूं कि भागवत राय कौन था, क्या किया इसने, इसके समय में क्या हुआ, क्योंकि ये सब मैं पढ़ा चुका हूं डिटेल में। तो भागवत राय के बाद कौन बनता है, ये बनता है अनंत राय। कौन बनता है? अनंत राय। उसके बाद कौन बनता है? उसके बाद बनता है सहबल राय। उसके बाद कौन बनता है सहबल राय के बाद? फिर बनता है प्रताप राय। कौन बनता है? प्रताप राय। प्रताप राय के बाद कौन बनता है? मेदिनी राय। मेदिनी राय। और मेदिनी राय के बाद बनता है रुद्र राय। रुद्र राय के बाद कौन बनता है? दिक्पाल राय। दिक्पाल राय। और दिक्पाल राय के बाद बनता है साहेब राय। साहेब राय के बाद कौन बनता है? ये बनता है रणजीत राय। रणजीत राय, ठीक है, तो ये आ गया रणजीत राय। ओके, अब आप कोरिलेट कर सकते हैं कि रणजीत राय कैसे आया। साहेब राय मैंने आपको पढ़ाया है, मेदिनी राय, प्रताप राय, सहबल, अनंत राय, भागवत राय, ये सब मैंने आपको पढ़ाया है। ओके, रुद्र राय नहीं पढ़ाया था क्योंकि इंपॉर्टेंट नहीं था। रणजीत राय यहां तक आप जो है पढ़ चुके थे चेरो वंश में, ठीक है। रणजीत राय के आगे भी मैंने आपको पढ़ाया है, तो बस यहीं से अब जो है लिंक को जोड़ना है। रणजीत राय कैसे आया ये आप समझ गए। अब हम लोग यहां पर लिखते हैं रणजीत राय को, देखिए रणजीत राय है ना, एक है रणजीत राय। तो रणजीत राय ये वही हैं जिन्होंने नागवंशी शासक यदुनाथ शाह, याद होगा आपको, याद कीजिए, यदुनाथ शाह पर अटैक किया था, ठीक है, और टोरी पगना, परगना का जो क्षेत्र था उसको अपने कब्जे में ले लिया था। ये वही रणजीत राय है। ओके, अब क्या होता है कि इस रणजीत राय पर इसी के एक संबंधी होते हैं, इसी के एक संबंधी होते हैं, उसका नाम क्या है? उसका नाम है जय कृष्ण राय। क्या नाम है? जय कृष्ण राय। ये जो है अटैक करता है रणजीत राय पर। ओके, एक्चुअली बहुत समय से ये विद्रोह करने लगता है रणजीत राय का, ठीक है। तो जयकृष्ण राय जो है अपनी दीवान की मदद से, इसका दीवान कौन होता है? अमर सिंह ठकुराई। यहाँ पर उसका नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जब मैंने चेरो वंश पढ़ाया था तो वहां उनका नाम मैंने जिक्र किया था। जो जय, तो जो जयकृष्ण राय हैं ये रणजीत राय पर आक्रमण करते हैं और रणजीत राय को मार देते हैं और इसकी गद्दी जो है अपना लेते हैं, ठीक है। अब ये जो है जयकृष्ण राय, ये चेरो राजा बन चुके हैं, ये जो है चेरो राजा बन चुके हैं। कौन? जयकृष्ण राय। अब समय बीतता चला जाता है तो रणजीत राय का जो पौत्र है, मतलब इसका बेटा का बेटा, इसका नाम क्या है? इसका नाम है चित्रजीत राय। इसका नाम है चित्रजीत राय। देखिए ये सब लिंक ढूंढने में है ना काफी दिन लग जाएगा आपको बुक में, झारखंड के जो बुक होते हैं, ओके, और एक बुक से तो मिलेगा नहीं। इतना मैं आसान करके पढ़ा रहा हूं आप लोगों को, जब आप कंटेंट देखेंगे और जब बुक पढ़ना आप शुरू करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप बुक से कहीं ज़्यादा जान रहे हैं, ओके। तो रणजीत राय जो है, रणजीत राय के बेटे और उसके बेटे, मतलब कि रणजीत राय का जो पौत्र है, क्या नाम है? चित्रजीत राय। तो चित्रजीत राय क्या करता है? चित्रजीत राय जो है जयकृष्ण राय है ना, जयकृष्ण राय पर ये जो है आक्रमण करता है और वापस गद्दी को अपना लेता है। क्या हुआ समझ में आया? फिर से बता रहा हूं, देखिए रणजीत राय जो है, रणजीत राय जो है, अच्छा मैं एक दो दिन में लाइव क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूं ताकि आपके जो कमेंट्स हैं मैं ले सकूं, क्योंकि बहुत लोगों को डाउट होता है तो कमेंट करते हैं बाद में, रिप्लाई करता हूं मैं बाद में, देखते हैं वो बाद में, तो जो लिंक है वो टूट जाता है, ओके। तो लाइव क्लासेस बहुत ही जल्दी स्टार्ट हो जाएगा ताकि आपके जो डाउट्स हैं, जो कमेंट्स हैं, उसका जो है उसी समय रिप्लाई करके आपके डाउट्स का समाधान कर दिया जाए। तो रणजीत राय, रणजीत राय अभी ये पलामू के राजा हैं। अब जयकृष्ण राय जो है, जयकृष्ण राय जो है ये आक्रमण करते हैं, ये जो है राजा बन जाते हैं। अब रणजीत राय का, रणजीत राय का जो पौत्र है, क्या नाम है? चित्रजीत राय। क्या नाम है? चित्रजीत राय, है ना, चित्रजीत राय। ये वापस जयकृष्ण राय पर आक्रमण करता है और जयकृष्ण राय को गद्दी से हटाकर गद्दी पर बैठ जाता है। कौन? चित्रजीत राय, ठीक है, नाम याद रहेगा। अब यहां पर देखिए, मैंने स्टार्टिंग में कहा था ना कि भोक्ता विद्रोह और चेरो विद्रोह साथ में पढ़ना होता है।
अभी देखिए एक नाम मैं ले रहा हूं, इसको आप याद रखेंगे। चित्रजीत राय जो है जयकृष्ण राय पर अकेले हमला नहीं करता है। इस हमले में, इस विद्रोह में इंपॉर्टेंट रोल होता है चित्रजीत राय का जो दीवान होता है, इसका नाम क्या है? इसका नाम है जयनाथ सिंह। क्या नाम है? जयनाथ सिंह, है ना। तो जयनाथ सिंह की मदद से चित्रजीत राय, जो कि रणजीत राय का पौत्र है, ये जयकृष्ण राय पर आक्रमण करता है और इसकी गद्दी पर, जो कि रणजीत राय का ही था एक समय में, तो इस गद्दी पर वो बैठ जाता है। अब समय बीतता चला जाता है, चित्रजीत राय जो है ये पलामू के राजा है। अब यहाँ पर जयकृष्ण राय का जो पौत्र है वो एंट्री मारता है। इसका पौत्र, इसका जो पौत्र है ये एंट्री मारता है। क्या नाम है इसका? इसका जो उत्तराधिकारी था, है ना, तो इसका जो उत्तर का उत्तराधिकारी था, उत्तराधिकारी उत्तराधिकारी जो पौत्र था उसका नाम था गोपाल राय। गोपाल राय, ठीक है। तो गोपाल राय जो है अब ये चित्रजीत राय को जो है हराना चाहता है और चाहता है कि इस गद्दी पर मैं बैठ जाऊं, ठीक है, क्योंकि चित्रजीत राय ने जयकृष्ण राय को धोखा देके किसी भी तरह से जो है गद्दी हड़प ली थी और मैं इस गद्दी पर बैठना चाहता हूं। लिंक आप जोड़ पा रहे हैं, इतना आसान तो आपको नहीं मिलेगा। आपको अगर डाउट हो रहा है आप पॉज कर लीजिए थोड़ा सा, ये जो ग्राफ है ये आप इसको देख लीजिए, मतलब डायग्राम जो है इसको आप देख लीजिए कौन कहाँ से आ रहा है, ठीक है। देखिए रटने का तो आप रट सकते हैं कि चेरो विद्रोह कब हुआ है, भोक्ता विद्रोह कब हुआ है, इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे, लेकिन जब तक आप इसके कंसेप्ट्स को नहीं समझेंगे तो ये लंबे समय तक आपका याद रहेगा नहीं। इतिहास जो है वो समझने की चीज़ है, चाहे वो झारखंड का इतिहास हो चाहे वो भारत का इतिहास हो। तो गोपाल राय जो कि जयकृष्ण राय का पौत्र है, ये चाहता है कि मैं चेरो राजा बन जाऊं, चित्रजीत राय को जो है गद्दी से हटा दूं, लेकिन ये कुछ कर नहीं पाता है। ओके, ये चित्रजीत राय गोपाल राय से पावरफुल है तो ये कुछ कर नहीं पाता है। अब क्या करता है गोपाल राय, यहां पर ये चालाकी दिखाता है। क्या चालाकी दिखाता है? ये मदद मांगता है अंग्रेज से। किससे मदद मांगता है? ये मदद मांगता है अंग्रेज से। अंग्रेज उस समय तक जो है झारखंड के क्षेत्र में प्रवेश कर चुके थे। ये जो बात मैं कर रहा हूं, ये बात कर रहा हूं 1770 के आसपास का। ये जो चेरो विद्रोह है, कहां मैंने लिखा था चेरो विद्रोह, ये जो चेरो विद्रोह है ये 1770 से 1771 होता है। दो स्टेज में होता है। पहला स्टेज हो गया आपका ये 1770 से 1771, ये हो गया आपका फर्स्ट स्टेज। सेकेंड स्टेज क्या है, वो कब होता है अभी बताऊंगा मैं, अभी पहले स्टेज को आप समझिए। पहला स्टेज 1770 से 1771, ठीक है। तो कहाँ थे हम लोग? हम लोग थे जो गोपाल राय है ये गद्दी को अपनाना चाहता है, चित्रजीत राय को हराना चाहता है, लेकिन ये कुछ कर नहीं पाता है, तो अंग्रेज से ये मदद मांगता है। अब अंग्रेज तो इसी तरह के मौके के तलाश में रहता है कि वो मदद करे और मदद के एवज में जो है वो वहां पर एंट्री कर जाए और फिर उस पूरे क्षेत्र में अपना अधिकार जमा ले, यही चाहता है ये अंग्रेज। तो ये मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। अब क्या करता है कि अंग्रेज जो है यहाँ पर क्या करता है कि चित्रजीत राय, अभी कौन है यहाँ पर, चित्रजीत राय है, ठीक है। चित्रजीत राय पर ये आक्रमण कर देता है, कौन, अंग्रेज, है ना। तो अंग्रेज जो है चित्रजीत राय पर आक्रमण कर देता है, लेकिन चित्रजीत राय उस समय उतना ताकतवर था कि अंग्रेज हार जाते हैं, अंग्रेज हार जाते हैं। चित्रजीत राय और चेरो का जो सैनिक है, चेरो का जो संगठन है, उससे अंग्रेज हार जाता है और इसे वहां से भागना पड़ता है, ठीक है। अंग्रेज, ये पहला चीज हो गया। अब क्या होता है कि चेरो सैनिक जो है, चेरो के जो सैनिक हैं, चेरो के जो सैनिक हैं और चित्रजीत राय, ठीक है, चित्रजीत राय प्लस चेरो सैनिक, चेरो सैनिक है ना। देखिए अंग्रेज जो है प्रवेश करना चाहता है पलामू में, उसके लिए अच्छा मौका है। भले ही स्टार्टिंग में ये जो है चित्रजीत चित्रजीत राय को हरा नहीं पाता है, लेकिन ये हार मानेगा नहीं, ये और ताकत लगाता है, और बल लगाता है, और सैनिकों को ले जाता है। तो बार बार ये जो है आक्रमण करना चाहता है और इसी आक्रमण का जो विरोध कर किया जाता है चित्रजीत राय और चेरो सैनिक के द्वारा, इसी विरोध या इसी विद्रोह को क्या कहते हैं, चेरो विद्रोह कहते हैं, चेरो विद्रोह कहते हैं, ठीक है। तो चेरो विद्रोह यहां पर क्या है, चेरो विद्रोह यहां पर क्या है कि अंग्रेजों के प्रवेश के विद्रोह, प्रवेश के विरोध में चित्रजीत राय और चेरो सैनिक का विद्रोह अंग्रेजों के अगेंस्ट। समझ गए आप क्यों? क्योंकि अंग्रेज जो है गोपाल राय की मदद करना चाहता है, गोपाल राय को यहाँ का राजा बनाना चाहता है और राजा बनाने के लिए अंग्रेज क्या कर रहा है, चित्रजीत राय पर आक्रमण कर रहा है। तो इसके आक्रमण के अगेंस्ट में चित्रजीत राय और चेरो सैनिक जो अंग्रेज का विरोध करते हैं, जो विद्रोह करते हैं, वही है चेरो विद्रोह। ये हुआ, ये चेरो विद्रोह का पहला स्टेज है। ये क्या है, ये पहला स्टेज है। अब अंग्रेज जो है हावी होता है, तो ये जो विद्रोह होता है इसका दमन है ना, चेरो विद्रोह जो है, चेरो विद्रोह का जो फर्स्ट स्टेज है, जो फर्स्ट स्टेज है 1770 से 1771 है ना, इसको जो है उत्तराधिकार की लड़ाई भी बोला जाता है, उत्तराधिकार का लड़ाई भी बोला जाता है। और इस विद्रोह के जो दमन करता है, इस विद्रोह के जो दमन करता है उनका नाम क्या है? जैकब, जैकब कैमक, है ना, जैकब कैमक, ये नाम आप याद रखेंगे। ओके, तो अब क्या होता है कि जो भी सैनिक हैं, चेरो सैनिक हैं, उनको पराजित किया जाता है अंग्रेजों द्वारा, है ना। अंग्रेज जो है, अंग्रेज जो है डिफीटेड चेरो सैनिक प्लस चेरो राजा, क्योंकि बार बार ये प्रयास कर रहा है, है ना, बार बार ये प्रयास कर रहा है, इसके अगेंस्ट में चेरो सैनिक विद्रोह भी कर रहे हैं, चेरो राजा विद्रोह भी कर रहे हैं, लेकिन फाइनली होता ये है कि अंग्रेज जो है इसको पराजित करते हैं। ओके, और पराजित करने के बाद क्या किया जाता है, जो पलामू का किला है, जो पलामू का किला है ये कैप्चर कर लिया जाता है ना, कैप्चर कर लिया जाता है बाई अंग्रेज। ठीक है, ये हो गया। तो 1771, 1770 में ये स्टार्ट हुआ था विद्रोह और 1771 में जो ये कंप्लीटली खत्म हो जाता है पहला स्टेज। बस यही है चेरो विद्रोह का प्रथम चरण। ओके, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, इसके अलावा कोई फैक्ट नहीं है, इसके अलावा कोई कंसेप्ट नहीं है। अब जो पढ़ना है वो पढ़ना है दूसरा स्टेज। देखिए यहीं से एक निकल कर आ जाएगा भोक्ता विद्रोह, इसलिए आप समझते रहिए, भोक्ता विद्रोह में ज्यादा समय नहीं लगेगा, इसी में से दो तीन सेंटेंस में निकाल कर बता दूंगा कि यही भोक्ता विद्रोह है, आप समझते चलिए। अब हमें देखना है दूसरा स्टेज, है ना, अब देखना है दूसरा चरण, दूसरा चरण। अब दूसरा चरण क्या है, ये क्यों स्टार्ट होता है, कब स्टार्ट होता है? पहला हम लोगों ने देखा, पहला हम लोगों ने देखा 1770 से 1771, ठीक है। दूसरा चरण जो है ये 1800 से 1819 में होता है। क्यों होता है, कैसे होता है, इसको आप समझते चलिए। देखिए वैसे तो डायरेक्ट अगर हम लोग चाहें तो डायरेक्टली हम लोग पढ़ सकते हैं चूड़ामन राय से, चूड़ामन राय। इसके पहले का जो घटना है, करीबन दस मिनट मुझे लगेंगे, पाँच मिनट, पाँच दस मिनट मुझे लगेंगे समझाने में चूड़ामन राय के पहले का घटना लिंक जोड़ने में, लेकिन वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है और मेरे ख्याल से इस एग्जामिनेशन के लिए वो किसी काम का नहीं है, तो हम लोग उसे रहने देते हैं। चूड़ामन राय का थोड़ा सा बता दे रहा हूँ कि चूड़ामन राय है कौन। देखिए जब jpsc के लिए पढ़ाऊंगा तब मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा पूरा। तो चूड़ामन राय जो है, तो चूड़ामन राय कौन है, देखिए मैं भी जो बोल रहा था ना कि 10 से 15 मिनट लगेगा समय समझाने में, तो उसी को एक मिनट में बता रहा हूं कि वो क्या है सारांश। देखिए, गोपाल राय जो है राजा बना दिया जाता है। पहला चरण जो होता है तो जैकब कैमक दमन करता होते हैं, ओके, और चेरो के जो राजा हैं चित्रजीत राय, चेरो सैनिक को पराजित किया जाता है अंग्रेजों के द्वारा और फिर गोपाल राय को राजा बना दिया जाता है। ऐसी बहुत सारी परिस्थितियां उत्पन्न होती हैं कि चित्रजीत राय और उसके जो दीवान है जयनाथ सिंह बार बार आक्रमण करते रहते हैं गोपाल राय पर, और फाइनली अंग्रेजों को पता चल जाता है कि गोपाल राय सक्षम नहीं है, राजा बनने लायक ये जो है नहीं है पलामू के। तो क्या किया जाता है, गोपाल राय के बाद का जो उत्तराधिकारी था इसका भाई था, इसका भाई था बसंत राय, बसंत राय, ठीक है। तो बसंत राय को राजा बनाया जाना था, लेकिन ये जो है इसका उम्र उतना नहीं है, है ना, ये अल्प आयु है, अल्प वयस्क है, ठीक है। तो बसंत राय राजा नहीं बनता है। तो गोपाल राय का जो सौतेला भाई है, सौतेला भाई जो है ये राजा बनता है और यही है चूड़ामन राय, ठीक है। अब सारांश भी मैंने इस तरह से बताया कि आप समझ जाएंगे, लिंक नहीं टूटेगा। तो चूड़ामन राय जो है, चूड़ामन राय अब ये राजा बन गया है, ठीक है, अब ये राजा बन गया है जो कि गोपाल राय का सौतेला भाई है, ओके। अब देखिए इस समय तक क्या होता है कि चूड़ामन राय अब ये पलामू के शासक बन गए हैं जो कि गोपाल राय का सौतेला भाई है। तो यहाँ पर जो है पलामू का जो राजस्व व्यवस्था है, देखिए पलामू का जो, पलामू का जो राजस्व, राजस्व व्यवस्था जो है ये जिस व्यक्ति को दिया जाता है इसका नाम है शिव प्रसाद सिंह। ये नाम आप याद रखेंगे, शिव प्रसाद सिंह, ठीक है। ये कौन है शिव प्रसाद सिंह? ये चूड़ामन राय का दीवान है। ये कौन है? ये दीवान है। किसका दीवान है? ये दीवान है चूड़ामन राय का। चूड़ामन राय का ये दीवान है शिव प्रसाद सिंह, जो कि पलामू की राजस्व व्यवस्था आ, के आ, क्या कह सकते हैं आप, इनका जो पदभार है ये राजस्व राजस्व व्यवस्था को ही संभाले हुए हैं शिव प्रसाद सिंह, ओके। अब यहाँ पर बहुत सारे जो है नीति बनाई जाती है और वो जो नीति है वो टैक्स को लेकर है, ठीक है। ऐसी नीति है जिससे शोषण हो रहा है यहाँ के लोगों का। तो इन नीतियों के खिलाफ एक व्यक्ति होते हैं, उसका नाम होता है राजा राजा भूखन सिंह। तो यहाँ पर पलामू में जो टैक्स और शोषण से रिलेटेड जो नीतियां हैं उनके अगेंस्ट में राजा भूखन सिंह जो हैं ये आवाज उठाते हैं, ठीक है, ये जो है आवाज उठाते हैं। और ये जो दीवान है चूड़ामन राय का दीवान शिव प्रसाद सिंह, तो शिव प्रसाद सिंह का ही एक एरिया होता है रंका, है ना, तो रंका में ये जो है आक्रमण कर देता है, ये आक्रमण कर देता है, ओके। अब यहीं से स्टार्ट होता है दूसरे चरण, ठीक है, मतलब ये चेरो विद्रोह का दूसरा चरण जो है यहीं से स्टार्ट हो जाता है, जब राजा भूखन सिंह यहाँ के आप कह सकते हैं राजा जो है, क्योंकि देखिए राजा को हैंडल कौन कर रहा अंग्रेज, तो डेफिनेटली जो नीतियां बनाई जाएगी वो लोगों के भलाई के लिए तो होगा नहीं। तो इन्हीं सब से तंग आकर राजा भूखन सिंह जो है ये रंका पर आक्रमण करता है, ये रंका शिव प्रसाद सिंह का क्षेत्र है। अब जब ये आक्रमण करता है तो यहीं से चिंगारी, यहीं से जो है आप कह सकते हैं कि चिंगारी यहीं से जल उठती है। किसके लिए? ये जल उठती है जो आ, चेरो विद्रोह का जो सेकंड स्टेज है, चेरो विद्रोह का जो सेकंड स्टेज है, ओके। एक मिनट जरा मैं देख लूँ टाइम कितना हो रहा है। हाँ, तो मैं बोल रहा था कि जब राजा भूखन सिंह जो है रंका पर आक्रमण करता है तो यही जो है चिंगारी के रूप में ये काम करता है चेरो विद्रोह के सेकंड स्टेज के लिए, ओके। लेकिन राजा भूखन सिंह जो है कर्नल जोन्स के नेतृत्व में ये पकड़े जाते हैं और इनको गिरफ्तार करके राजा भूखन सिंह को जो है फांसी दे दी जाती है, है ना, इनको गिरफ्तार गिरफ्तार करके फांसी दे दी जाती है, ठीक है। ये जो बात हो रही है ये कब की बात हो रही है? ये बात हो रही है 1800 ईस्वी की, 1800 ईस्वी की, ठीक है। तो सेकेंड स्टेज जो है, सेकेंड स्टेज, सेकेंड स्टेज जो है इसकी शुरुआत 1800 में हो जाती है, अठारह से 1800 ईस्वी में हो जाती है। लेकिन रियल में आप कह सकते हैं जब आप पढ़ेंगे, जब आप समझेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि रियल में 1800 ईस्वी जो है ये नहीं है। चिंगारी के रूप में आप कह सकते हैं कि यहाँ से एक तरह से जो जागरूकता है विद्रोह का वो स्टार्ट हो जाता है। लेकिन असलियत में ये कब पूरी तरह से ये खड़ा होता है ये आप अभी समझेंगे। देखिए यहाँ तक आप समझ गए। अब होता ये है कि धीरे धीरे ये जो नीतियां बनाई गई थी, ये जो नीतियां बनाई गई थी, ठीक है, ये क्या था? ये टैक्स से जुड़ा हुआ था, मतलब ले दे के यही है कि इससे शोषण होता था लोगों का। ओके, अब यहाँ पर टैक्स के अगेंस्ट में ही तो टैक्स संबंधी जो नीतियां थी, शोषण संबंधी जो नीतियां थी, इसी के अगेंस्ट में तो राजा भूखन सिंह ने विद्रोह किया था और उसको फांसी की सजा दी गई थी। अब ऐसा होता है कि इन्हीं नीतियों के कारण, इन्हीं टैक्स के कारण चूड़ामन राय जो है, चूड़ामन राय जो है ये कौन है? ये गोपाल राय का सौतेला भाई है। तो चूड़ामन राय जो है ये आर्थिक रूप से कमजोर होने लगता है, ये आर्थिक रूप से, आर्थिक रूप से जो है ये कमजोर होने लगता है, है ना, ये कमजोर होने लगता है। अब ये जो है धीरे धीरे मतलब ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि ये टैक्स देने में अब ये असक्षम होने लगता है, ठीक है। तो ये सारी है। अब टैक्स नहीं दे रहा है तो बकाया जो है काफी बढ़ता चला जा रहा है, बकाया जो है काफी बढ़ता चला जा रहा है। अब फाइनली ये डिसाइड, डिसाइड किया जाता है रॉबर्टसन, है ना, रॉबर्टसन जो है, रॉबर्टसन, तो रॉबर्टसन ये सिफारिश करते हैं कि चूड़ामन को जो है, हालांकि इसके पहले एक सेंटेंस में भूल गया कि बकाया जो है काफी हो गया है, तो ये डिसाइड किया जाता है कि पलामू को जो है, पलामू का, पलामू का नीलामी कर दिया जाए। चूड़ामन राय के हाथ से पलामू को अंग्रेजों के कब्जे में ले लिया जाए और पलामू को, पलामू का जो है नीलाम, नीलामी कर दी जाए, ठीक है। लेकिन रॉबर्टसन ये सिफारिश करते हैं कि चूड़ामन राय जो है, चूड़ामन राय को पलामू अभी इसके हाथ से पलामू छीना ना जाए, पलामू की नीलामी नहीं किया जाए, पलामू जो है चूड़ामन राय को वापस कर दिया जाए। ये रॉबर्टसन जो है सिफारिश करते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी ये जो है उतना सफल नहीं हो पाते हैं इस चीज को करने में, नीलामी को रोकने में, पलामू को वापस दिलाने में चूड़ामन राय को। और फाइनली होता ये है कि पलामू की नीलामी हो जाती है, पलामू की जो है नीलामी हो जाती है, ऐसे होगा नीलामी, नीलामी हो जाती है, ठीक है। अब पलामू की जब नीलामी होती है तो यहाँ पर देखिए देव के जो शासक हैं, देव के जो शासक हैं क्या नाम है, घनश्याम सिंह, घनश्याम सिंह, है ना। तो घनश्याम सिंह ये जो है पलामू को खरीद लेते हैं, ये पलामू को जो है ये खरीद लेते हैं, पलामू को खरीद लेते हैं, ठीक है। अब जब ये खरीद लेते हैं पलामू को, देखिए अब ये पलामू को नीलाम किया गया है, घनश्याम सिंह ने इसे खरीदा है, तो मकसद क्या है, ज्यादा से ज्यादा यहाँ से जो है इनकम कलेक्ट करना, यही तो इसका मकसद होगा ना घनश्याम सिंह का। तो अब ये क्या करता है, एक तो जब घनश्याम सिंह के हाथ में पलामू आ जाता है तो यहीं से जो है चेरो वंश का अंत हो जाता है, चेरो वंश का अंत हो जाता है यहीं से, चेरो वंश का अंत हो जाता है यहीं से, है ना। अब घनश्याम सिंह जो है इसके हाथ में पलामू आ गया है, तो ये क्या करता है कि जागीरदारों की जो जागीरदारी है, है ना, जागीरदारों की जागीरदारी को राजस्व बढ़ाने के उद्देश्य से ये बेचना शुरू कर देता है। घनश्याम सिंह क्या करता है, घनश्याम सिंह जो है ये जागीरदारी को बेचना शुरू कर देता है। जागीरदारी का जो आ, जो दिया गया था जमींदारों को, जागीरदारों को जिसको बोला जाता है जागीरदारों को, तो बेचना शुरू किया जाता है जागीर को, ताकि राजस्व जो है, राजस्व ये बढ़ता चला जाए, इसको बढ़ाने के लिए। मतलब अब इसको शॉर्ट में समझिए कि घनश्याम सिंह जो है, घनश्याम सिंह जो है, इसका मकसद सिर्फ यही है कि ज्यादा ज्यादा जो है ये पलामू से इनकम कलेक्ट कर पाए। तो ये जो है जितने भी भूमि दिए गए थे जमींदारों को, जागीरदारों को, वो बेचना शुरू कर देता है ताकि ये ज्यादा से ज्यादा राजस्व प्राप्त कर सके। इससे क्या हो जाता है, देखिए पहले जो नीतियां थी उससे चेरो के जो आम जनता थे, चेरो जनजाति के जो लोग थे वो तो परेशान थे ही। अब घनश्याम सिंह के आ जाने से, घनश्याम सिंह के नीतियों के कारण यहाँ के जो जमींदार हैं, यहाँ के जो जमींदार हैं, जो जागीरदार हैं, जो जागीरदार हैं और जो पूर्व के राजा हैं, है ना, जो पूर्व के राजा हैं, मतलब पहले जो राजा थे और राजा के जो समर्थक थे, राजा के जो समर्थक थे, ये भी अब विद्रोह करना शुरू कर देते थे, आ, कर देते हैं, थे, थे, आ, कर देते थे नहीं, कर देते हैं। तो राजा के समर्थक भी जो हैं इस विद्रोह में शामिल हो जाते हैं। देखिए ये जो चेरो विद्रोह का जो सेकेंड स्टेज है ये 1800 में स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि इसी नीति के खिलाफ, जिस नीति के अगेंस्ट में ये लोग खड़े हुए हैं, इसी नीति के खिलाफ जो है, लगभग उसी नीति के खिलाफ जो है भूखन सिंह खड़े होते हैं, लेकिन उसको जो है फांसी दे दी जाती है। तो चिंगारे यहीं से उत्पन्न हो जाता है। धीरे धीरे कर करके होता यह है कि घनश्याम सिंह के हाथ में जब पलामू का क्षेत्र आता है तो ये राजस्व बढ़ाने के उद्देश्य से और इस तरह की नीतियां लागू कर देता है। और इतने सारे लोग जो हैं, जो पहले सपोर्ट करते थे उन नीतियों का, राजा भूखन सिंह के अगेंस्ट में थे, वो लोग भी अब जो है चेरो जनजाति के साथ आकर खड़े हो जाते हैं। तो इतने लोग अब साथ में। ये है चेरो विद्रोह का सेकेंड स्टेज। स्टार्ट होता है 1800 में, लेकिन आप कह सकते हैं कि जो एक्सट्रीम स्टेज ये जो कैच करता है ये 1817 में कैच करता है। इतने लोग जो साथ में आ रहे हैं ये 1817 में आ रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या है कि इसमें, इस विद्रोह में जो है किसानों ने किसानों ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था, किसानों ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। अब यहाँ पर क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि इसको लीड किसने किया था, इसके लीडर कौन थे, इसके लीडर कौन थे। तो स्टार्टिंग में जो मैंने बताया था शिव प्रसाद सिंह, याद होगा शिव प्रसाद सिंह, ये कौन है? ये चूड़ामन राय का दीवान है, है ना, शिव प्रसाद सिंह। ये हो गया रंका का शिव प्रसाद सिंह और राम बख्श सिंह, है ना, राम बख्श सिंह, ये दोनों जो हैं मेन लीडर माने जाते हैं चेरो विद्रोह के सेकेंड स्टेज का, शिव प्रसाद सिंह, राम बख्श सिंह, ठीक है। और इस विद्रोह का जो दमन किया जाता है, विद्रोह का दमन, विद्रोह का दमन ये जो है रफसेज के द्वारा किया जाता है। दमन मतलब इस तरह से नहीं होता है कंप्लीटली ये खत्म हो जाता है, सक्सेस उतना नहीं हो पाता है ये, लेकिन सक्सेस कब होता है, ठीक है, ये जो है 1819 में, 1819 में ये पलामू जो है, पलामू जो है प्रत्यक्ष रूप से ये सरकारी नियंत्रण में आ जाता है, सरकारी नियंत्रण में ये आ जाता है। ओके, सरकारी नियंत्रण में आने का मतलब ये है कि नजदीक में जो रामगढ़ का कलेक्टर था, रामगढ़ का जो कलेक्टर था, ये इसे सौंप दिया जाता है, ठीक है, कोई राजा नहीं। तो ये था चेरो विद्रोह, ठीक है, ये क्या था? ये था चेरो विद्रोह, है ना। तो सेकंड देखिए, पहला स्टेज जो था, फर्स्ट स्टेज चेरो विद्रोह का जो फर्स्ट स्टेज था, ये क्या था? ये था 1770 से 1771। और सेकंड स्टेज जो था, सेकंड स्टेज ये 1800 से 1819। 1819 क्यों? क्योंकि इस समय पलामू को जो है सरकारी नियंत्रण में आ, लाया जाता है। ओके, ये दो डेट याद रखने हैं, दोनों का जो कंसेप्ट है मैंने आपको वो समझा दिया, बाकी जो है क्वेश्चन के माध्यम से आप समझेंगे। ये था चेरो विद्रोह। अब इन्हीं में से बीच से आप समझ जाएंगे भोगता विद्रोह। भोगता विद्रोह क्या है, ठीक है, ये चेरो विद्रोह कंप्लीट हो गया। अब देखिए भोगता विद्रोह, भोगता विद्रोह, भोगता विद्रोह जो है 33 मिनट हो गया ना, चलिए भोगता विद्रोह। देखिए मैंने बताया था कि जो चित्रजीत राय हैं, चित्रजीत राय ये जयकृष्ण राय की हत्या करते हैं किसकी मदद से? With the help of Jainath Singh, है ना, जयनाथ सिंह। जयनाथ सिंह कौन है? ये दीवान है किसका? चित्रजीत राय का। ये मैंने आपको बताया था, ये मैंने आपको बता दिया था। तो ये जो जयनाथ सिंह है ये दीवान है। दीवान का मतलब समझते हैं आप? दीवान बहुत ही बड़ा पोस्ट होता है, ठीक है। राजा के बाद अगर कोई पोस्ट होता है तो वो दीवान का होता है। एक तरह से प्रधानमंत्री से आप कंपेयर कर सकते हैं। किसी भी क्षेत्र का दीवान आप उस क्षेत्र के प्रधानमंत्री से कंपेयर कर सकते हैं, जयनाथ सिंह। तो जयनाथ सिंह जो है मतलब दीवान से अंग्रेज डायरेक्टली कांटेक्ट करते थे, है ना। तो जयनाथ सिंह जब दीवान थे तो होता क्या है कि अंग्रेज जयनाथ सिंह को एक आदेश देते हैं कि तुम जो है पलामू किला छोड़ दो, पलामू किला जो है छोड़ दो। जयनाथ सिंह, देखिए इनका पूरा नाम क्या है जयनाथ सिंह का, अभी कुछ कुछ आप समझना शुरू कर देंगे। इनका पूरा नाम मतलब ये जो है जयनाथ सिंह भोगता है। तो पलामू किला छोड़ने का आदेश दिया जाता है अंग्रेजों के थ्रू, किसको? जयनाथ सिंह भोक्ता को। ओके, ये कौन है? ये चित्रजीत राय के दीवान है। चित्रजीत राय कौन है? चित्रजीत राय जो है ये जयकृष्ण राय की हत्या करके गद्दी पर बैठ जाते हैं। ये रणजीत राय के पौत्र हैं और इसी को हटाने के लिए गोपाल राय जो है अंग्रेजों से मदद मांगते हैं, अंग्रेज इसकी मदद करते हैं। और होता क्या है इसको आप देखिए, पलामू किला छोड़ने का आदेश दिया जाता है। ये जो आदेश है ना, ये जो आदेश है, ये आदेश के कारण ही भोक्ता विद्रोह स्टार्ट होता है। कैसे? देखिए, जयनाथ सिंह भोक्ता, चलिए ये तैयार हो जाता है कि मैं इस किले को छोड़ दूंगा। अंग्रेजों का जो उस समय उनका जो पावर था वो देखकर जयनाथ सिंह जो है तैयार हो जाते हैं, ठीक है मैं ये किला छोड़ दूंगा। लेकिन ये जो है ये कुछ कंडीशंस रखते हैं, ये कुछ कंडीशन रखते हैं, कुछ कंडीशन रखते हैं, ठीक है, अंग्रेजों के सामने। अंग्रेज देखते हैं इस कंडीशन को, लेकिन ये कंडीशन ऐसे थे जो कि अंग्रेज नहीं मानते हैं। तो अंग्रेज कंडीशन नहीं मानते हैं और ये आक्रमण कर देते हैं। जयनाथ सिंह भी लड़ता है, लेकिन अंग्रेज जो है इस पर हावी हो जाता है, ठीक है, अंग्रेज जो है इस पर हावी हो जाता है। तो जयनाथ सिंह भी जो है, देखिए अब आपको याद आ रहा होगा, ये वही समय है जब चेरो विद्रोह स्टार्ट हुआ था। चेरो विद्रोह क्या था? जो चेरो सैनिक थे, जो चेरो राजा थे, तो उनका अंग्रेजों के एंट्रेंस के अगेंस्ट विद्रोह, वो गोपाल राय को राजा बनाना चाहते थे, ठीक है। तो ये साथ में होता है। जयनाथ सिंह को जब पलामू किला छोड़ने के लिए बोला जाता है तो ये विद्रोह करता है। यही हो गया भोक्ता विद्रोह, और कुछ नहीं है, यही है भोक्ता विद्रोह।
यही है भोगता विद्रोह, ठीक है। जयनाथ सिंह भोगता के लीडरशिप में ये होता है। तो दोनों में लड़ाई होती है, लेकिन जयनाथ सिंह जो है जीत नहीं पाता है। फाइनली होता ये कि जयनाथ सिंह जो है इस चीज को छोड़कर, ये जगह छोड़कर ये सरगुजा चला जाता है। कहाँ चला जाता है? सरगुजा चला जाता है, ठीक है। और फाइनली स्थिति ये होती है कि जो अंग्रेज हैं वो गोपाल राय को राजा बना देते हैं। ओके, तो यही है भोगता विद्रोह। मतलब जयनाथ सिंह भोगता को पलामू किला छोड़ने के लिए जो आदेश दिया जाता है, उसी आदेश के अगेंस्ट में जयनाथ सिंह का जो विद्रोह होता है अंग्रेजों का, अंग्रेजों के लिए, उसी को बोलते हैं भोगता विद्रोह। ओके, ये हो गया भोगता विद्रोह, और कुछ नहीं है। आप समझ गए। इसी को अगर मैं अलग से बताता तो अभी मैंने चेरो के लिए जो बताया ना वो मुझे बताना पड़ता, इसलिए मैंने यही बता दिया। अब दोनों आप समझ जाएंगे। तो जब भी चेरो की बात आए तो आप भोक्ता विद्रोह भी याद रखेंगे, ठीक है। अब सवाल उठता है कि इसका टाइमिंग क्या होगा, तो जो स्टार्टिंग वाला फेज था वही टाइमिंग हो जाएगा, 1770 से 1771, यही इसका टाइमिंग हो जाएगा। यही है भोक्ता विद्रोह। ओके, याद रहेगा। अब इसी को अगर आप नोट्स बना रहे हैं अच्छी बात है, ये जो PDF है मैं आपको सेंड कर दूंगा। ओके, आप रिवाइज कर सकते हैं। और इसके बाद जो क्वेश्चन के माध्यम से जो पढ़ाया जाता है, जो लेक्चर दिया जाता है, उसको आप देखिए ताकि कंसेप्ट और भी क्लियर हो जाए। ये आपको याद रहेगा क्वेश्चन करने के बाद। ओके, उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। गैप रहा लेकिन क्या किया जा सकता है, काम तो काम है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जाए और लाइव क्लासेस मैं बहुत ही जल्द लेने वाला हूँ। सिलेबस आपका मैं कंप्लीट करवा दूंगा। ओके, सिलेबस जो है बहुत ही जल्द मैं कंप्लीट करवा दूंगा। ओके, तो चलिए, वीडियो अच्छा लगता है तो आप कमेंट किया कीजिए, लाइक किया कीजिए, शेयर किया कीजिए, बस यही मैं आपसे उम्मीद करता हूँ। चलिए मिलते हैं झारखंड के अगले वीडियो में। धन्यवाद।